झारखंड और पश्चिम बंगाल में भ्रष्टाचार की जांच कर रहे ईडी के अफसरों के खिलाफ लगातार साजिश हो रही है। पश्चिम बंगाल में अड़तालीस घंटे के भीतर दूसरी बार ईडी की टीम पर हमला हुआ, जिसको लेकर झारखंड bjp प्रदेश प्रवक्ता प्रतुल शाहदेव ने कहा, सारे भ्रष्टाचारी जेल के भीतर ही दिखेंगे।
देखिए, झारखंड कहें या पश्चिम बंगाल कहें, सब जगह लगातार भ्रष्टाचार के खिलाफ चल रही मुहिम से वहां की राज्य सरकारें तिलमिला गई हैं। अब पश्चिम बंगाल में अड़तालीस घंटे के भीतर दूसरी बार ईडी की टीम पर हमला हुआ और झारखंड में जो हुआ वो तो शायद इतिहास में कभी नहीं हुआ, जब जेल में बंद सत्ता के करीब रहे दलालों ने जो प्लानिंग की थी कि ईडी के अफसरों पर नक्सलियों से हमला कराएंगे, ईडी के दफ्तर की सुरक्षा घटा दी गई थी, ईडी के अफसरों की सुरक्षा घटा दी गई थी, तब ईडी ने पैरामिलिट्री फोर्सेस का सहारा लिया था और ईडी के अफसरों को तो हनी ट्रैप में भी जेल से फंसाने का कुचक्र रचा गया था। तो ये साफ दिखा रहा है कि भ्रष्टाचार के खिलाफ चल रहे मुहिम से ये लोग तिलमिला गए हैं और तिलमिलाएंगे भी क्यों नहीं। इनके दस वर्षों में ईडी ने पांच हजार करोड़ की अवैध संपत्ति की रिकवरी की थी, जबकि हमारे साढ़े नौ वर्षों में यह रिकवरी बढ़कर एक लाख पच्चीस हजार तीन सौ चार करोड़ हो गई है। उसके बाद भी ये कहेंगे कि जो ईडी है एक तरफा कार्रवाई कर रही है। साहब, भ्रष्टाचार के खिलाफ नरेंद्र मोदी जी के सरकार की चल रही मुहिम चलती रहेगी और सारे भ्रष्टाचारी जेल में बंद।